आज मैं नटेला बना रही हूँ। चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक कप बादाम इसे रोस्ट कर देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम से लो रखेंगे। बादाम को रोस्ट करने में सात से आठ मिनट लगेंगे। बादाम हमारी रोस्ट हो चुकी है, एक बर्तन में खाली कर देंगे। एक कप हेज़लनट्स, इसे भी हमें सेम प्रोसेस से रोस्ट करना है। एक बर्तन में खाली कर देंगे। मैंने एक बर्तन लिया है, इसके ऊपर छलनी रखी है। आधा कप मिश्री पाउडर, आप शुगर भी ले सकते हैं। One fourth cup cocoa powder, इसे हम छान लेंगे। आपको एक ध्यान रखना है कि शुगर को एकदम पाउडर जैसा पीसना है। मैंने एक मिक्सी का जार लिया है, बादाम को इसमें डाल देंगे और इसे पीस लेंगे। इसे हम तीन से चार बार पीसते रहेंगे। स्मूथ पेस्ट होने के बाद इसमें घी और मिश्री डाल देंगे। मिश्री और Cocoa Powder इसमें डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा करके घी डालेंगे। वन फोर्थ कप घी लगा है। यदि आपको गाढ़ा चाहिए तो घी को कम कर सकते हैं। One fourth spoon vanilla essence, इसे हम पीस लेंगे। अच्छा स्मूथ बना है। एक कप हेज़लनट्स, इसे हम पीस लेंगे। बादाम और हेज़लनट को ठंडा करके पीसना है। इसे भी हम सेम प्रोसेस से बार बार पीसते रहेंगे। एक स्मूथ पेस्ट बन गया है। वन फोर्थ कप घी, आप इसमें वेजिटेबल ऑयल डाल सकते हैं, लेकिन सुगंध वाला ऑयल मत डालिए। अच्छा सा स्मूथ पेस्ट बन गया है। आधा कप मिश्री powder, one fourth cup cocoa powder, इसे हम पीस लेंगे। बचा हुआ घी इसमें डाल देंगे। वन फोर्थ कप घी लगा है। One fourth spoon vanilla essence, इसे हम पीस लेंगे। अच्छा स्मूथ पेस्ट बनाएं। नटेला बनके तैयार है। इसे जार में खाली कर देंगे। इसे आप एक से दो महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। नटेला की रेसिपी आपको पसंद आती है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। आज मैं Ragi Hot Chocolate बना रही हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। दो Table Spoon रागी आटा, दो Table Spoon गुड़, दस ग्राम डार्क चॉकलेट होममेड, एक teaspoon cocoa powder, one fourth teaspoon vanilla essence, आधी ग्लास पानी, एक ग्लास दूध। आटे में थोड़ा पानी डाल के एक स्मूथ पेस्ट बना देंगे। इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए, हमें स्मूथ पेस्ट चाहिए। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। स्मूथ पेस्ट बन गया है। मैंने एक कढ़ाई ली है, बचा हुआ पानी इसमें डाल देंगे और आधा दूध डाल देंगे। दूध को गर्म करने के लिए रख देंगे। दूध में एक उबाल आ गया है। अब हम रागी का पेस्ट इसमें डाल देंगे। लगातार चलाते हुए पकाएंगे और गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। इसमें एक भी लम्स नहीं रहना चाहिए। इसमें एक उबाल आने के बाद आप चलाना छोड़ सकते हैं, लेकिन बीच में बार-बार चलाते रहना है, नहीं तो ये तले में चिपक सकता है। इसे पकने में पाँच से छः मिनट लगेंगे। हम लगातार इसे चलाते रहेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें कोको पाउडर डालेंगे। इसमें पानी मिक्स करके एक पेस्ट बना देंगे। पेस्ट को रागी के पेस्ट में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें हम डार्क चॉकलेट डालेंगे, छोटे-छोटे पीस करके डाल देंगे। मेल्ट होने तक हम चलाते रहेंगे। One fourth teaspoon vanilla essence और जो आधी ग्लास दूध बचा था वो भी इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। यदि आपको ये गाढ़ा लग रहा है तो आप एक्स्ट्रा दूध या एक्स्ट्रा पानी डाल सकते हैं, लेकिन डार्क चॉकलेट थोड़ा तीखी अच्छा लगता है। दो Table Spoon jaggery powder और अच्छे से मिक्स कर देंगे। Ragi Hot Chocolate बनके तैयार है। अब हम इसे सर्व करेंगे। Ragi Hot Chocolate की रेसिपी आपको पसंद आती है तो कमेंट कीजिए। Thank you.